इंडिया में हर तीन में से एक पर्सन डिप्रेसिव है। सुसाइड जो बहुत सोचते हैं ना बार बार हर रोज कि नहीं अब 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 चले जाना चाहिए, अब ऐसा करना चाहिए, तो उनके साथ तो ये एक कई बार लोग इसको ब्लैकमेलिंग का भी बना।
सो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे podcast के दूसरे एपिसोड में। और आज मैं जिनसे आपको मिलवाने लाया हूं वो किसी भी परिचय की मोहताज नहीं है। इतनी कम उम्र में उन्होंने इतनी सारी चीज़ें हासिल की हैं जो कि किसी भी विमेन के लिए नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है, और अगर नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल ना कहा जाए तो आसान तो बिल्कुल भी नहीं होता है। तो Sarika जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस podcast में।
Thank you so much.
So without any delay let's start this podcast. सबसे पहला सवाल Sarika जी मेरा आपसे ये है, ऑडियंस भी जानना चाहेगी, अपने बारे में और अपनी जर्नी के बारे में थोड़ा सा कुछ बताएं।
Ji. First of all thank you so much to invite me here to connect the audience. तो अगर मैं बात करूँ मेरी जर्नी की, तो जैसे आपने कहा कि एक वुमेन, एज अ वुमन, तो एज अ गर्ल ये जर्नी बहुत आसान तो नहीं रही, और वो भी तब स्पेशली जब आप बिलोंग करते हैं एक लोअर क्लास फैमिली से, जहाँ पांच आप सिबलिंग्स होते हैं और फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग नहीं होते हैं, तो ये जर्नी थोड़ी सी टफ रही, रोलर कोस्टर लाइक। बट जब आप ये सोच लेते हैं कि आई वांट टू डू, मन में शुरू से एक ख्वाब था कि नहीं कुछ ऐसा करना है कि अपने पैरों पे खड़े होने के साथ साथ सोसाइटी को सर्व किया जा सके। उसके लिए बीच बीच में बहुत सारे कई बार आपके as a child dream change होते हैं बड़े होते होते तक, फिर फाइनली आई ऑप्ट साइकोलॉजी और लगा कि नहीं हम जा सकते हैं, इसके थ्रू दोनों काम कर सकते हैं, सोशल सर्विस भी होती है लोगों को जब उन्हें नीड है सबसे ज़्यादा आजकल, तो I am there with them.
Okay, so एक क्वेश्चन आई एम श्योर लोग सोच रहे होंगे कि आज के टाइम में ना लोग ज़्यादातर ऑप्ट करते हैं साइंस, इंजीनियरिंग और सम आजकल बहुत ज़्यादा कोडिंग या मतलब computer science is taking over the world.
Ji ji ji.
तो ऐसे टाइम में जब people are looking for ways to earn more money, आपने साइकोलॉजी क्यों ऑप्ट किया? मतलब आपका इंटरेस्ट साइकोलॉजी की तरफ कैसे?
साइकोलॉजी की तरफ इंटरेस्ट ऐसे गया आ, कि आज हम ना, जैसे आपने कहा कि इंजीनियर, डॉक्टर्स और they are trying to making money, उस मनी की लाइफ में, इस भागदौड़ लाइफ में एक बैलेंसिंग कहाँ है?
या
आप जो लाइफ, आप पैसा कमा रहे हैं, आप अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से अच्छा बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन क्या वास्तव में आप उसको बैलेंस कर पा रहे हैं? तो कुछ चीज़ें इन माय चाइल्डहुड और मेरे कॉलेज के दौरान कुछ चीज़ें ऐसी देखी और पर्सनल जो मैंने फील किया, कुछ suicide in my family, बस उस चीज़ को देख के लगा कि कुछ ऐसा करना है कि आप लोगों को वक्त अपना दे सकें और लोगों के पास जिनके पास कोई है नहीं सुनने वाला, हमारे पास बहुत सारी एज अ ह्यूमन बीइंग बहुत सारे इमोशंस होते हैं, अप्स एंड डाउन्स होते हैं, तो उनको सुनने के लिए, उनको बताने के लिए आप कहाँ जाएंगे?
okay,
तो I decided कि एक ऐसा रास्ता चुना जाए जिसमें आप मनी भी कमाएं, थोड़ा कम कमाएं, बट आप लोगों से कनेक्ट कर सकें, उनको सुन सकें, उनको जान सकें और उनकी लाइफ को बेहतर बनाने में अपना कंट्रीब्यूट दे सकें।
अच्छा, अभी आपने एक चीज़ बोली कि फैमिली में आपने सुसाइड देखे हैं।
जी।
एक सवाल मैं आपको बहुत बता रहा हूँ, मैं साफ podcast पे भी मैं चीज़ बोल रहा हूँ, मेरी लाइफ में भी एक फेज़ ऐसा था कि आई मतलब थॉट्स आए दिमाग में कि यार ख़त्म करते हैं सब कुछ, नहीं रखा कुछ जीने में।
जी।
सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि क्या हर इंसान के दिमाग में कभी ना कभी ये सुसाइडल थॉट क्रॉस करते हैं?
अगर मैं कहूँ हाँ तो गलत नहीं होगा।
ओके।
हर इंसान की लाइफ में एक ऐसा फेज़ ज़रूर आता है, मेरी में भी आया, कि आपने कोई ड्रीम देखा और वो नहीं फुलफिल हुआ या आप उससे थोड़ा सा भी दूर रह गए, तो कभी ना कभी ऐसा लगता है कि नहीं यार अब इट्स ओवर।
ओके।
लेकिन ट्रस्ट मी, जिस पॉइंट पे आपको लगता है इट्स ओवर, उसी के बाद आपकी एक बेटर जर्नी का स्टार्टिंग पॉइंट भी होता है। तो
जैसे बोलते हैं कि the darkest the darkest hour is just before the dawn.
बिल्कुल बिल्कुल।
ओके, तो ये मतलब ऐ- ऐसा क्या होता है किसी के दिमाग में कि वो सुसाइड करने पे आ ही जाता है? मतलब मेरा सवाल ये है सीधा सीधा, थॉट सबके मन में आते हैं, हर कोई सुसाइड नहीं करता, लेकिन तो जो सुसाइड करता है कैसे किसी को पता चल सकता है कि यार ये बंदा इस इस ये कदम उठा सकता है?
हम्म। जी। जी।
क्योंकि मेरा मानना ये है, मैंने भी, हर इंसान अपनी लाइफ में किसी ना किसी को खोता है, तो जो चला जाता है वो जा चुका है, जो परेशान होते हैं वो रह गए लोग वो होते हैं, है ना, फैमिली वाले ज़्यादा परेशान होते हैं, दोस्त, relatives, near and dear ones.
हाँ। हाँ। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जी। ji. जी।
तो कैसे कोई इंसान ये पता लगा सकता है कि यार ये बंदा ये कदम उठा सकता है जिससे कि उसको कोई काउंसलिंग दी जा सके या किसी भी तरीके से उसको बचाया जा सके, बिकॉज लाइफ इज प्रेशियस.
हम्म। इसमें दो चीज़ें होती हैं कि एक तो सबसे पहली बात, थॉट सबके दिमाग में आता है लेकिन हर कोई व्यक्ति नहीं कर पाता है और करना भी नहीं चाहिए।
हम्म
फर्स्ट ऑफ ऑल तो आई रिक्वेस्ट टू एवरीबडी। लेकिन जो लोग कर देते हैं सुसाइड, उनके साथ हमेशा एक बात ज़रूर मैंने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किया है कि सुसाइड वही लोग कर पाते हैं जिनके साथ रिप्रेशन कहीं ना कहीं एक चल रहा होता है उनके अंदर, कि जैसे कोई शख्स आपको बहुत सक्सेस भी दिख रहा है, बहुत सब कुछ के हाँ सब कुछ इसकी लाइफ में ठीक है, बट कुछ ना कुछ parallel in the parallel world उसके साथ कुछ ऐसा भी हुआ है जो वो ना तो उसको डिनाई कर पाया है, ना उसके साथ वो फाइट कर पाया है और ना उसके साथ वो एडजस्ट कर पाया है।
हम्म
और सुसाइड केसेस हमेशा एक साइलेंट ट्रिगर की तरह काम करता है।
हम्म
अगर हम देखें स्ट्रेस या एंगर या डिप्रेशन, इनके कहीं ना कहीं सिम्टम्स हमें मिलेंगे, बट सुसाइड में बहुत लॉन्ग जर्नी इंसान तय नहीं करता कि उसने सोचा मैं सुसाइड करूं, फिर दो दिन का उसने ब्रेक लिया, नहीं, इंस्टेंट करता है।
इंस्टेंट।
और एक मैं बात बताऊं, साइंटिफिक फैक्ट, सुसाइडल थॉट सिर्फ तीन सेकंड के लिए फ्लैश करता है आपके माइंड में।
ओके।
अगर वो तीन सेकंड आपने ओवरकम किया तो वो ओवरकम हुआ। और अगर वो तीन सेकंड आप खुद को संभाल नहीं पाए तो इट विल कमिट सुसाइड.
ओके। मतलब वो तीन सेकंड ऐसे होते हैं जब मतलब या तो आप बच सकते हैं या वो आपको आपकी कहानी को ख़त्म कर सकते हैं।
हाँ जी, हाँ। तो सुसाइड जो बहुत सोचते हैं ना बार बार हर रोज कि नहीं अब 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 चले जाना चाहिए, अब ऐसा करना चाहिए, तो उनके साथ तो ये एक कई बार लोग इसको ब्लैकमेलिंग का भी बना लेते हैं या कई बार खुद को एक प्रोटेक्शन दे देते हैं अपना एक ऐसा लाइफ गार्ड कि नहीं मैं मर जाऊंगा, जैसे कई बार आजकल बच्चे बहुत यूज़ करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। ओके। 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 हम्म।
तो सुसाइड में कभी भी आप देखेंगे, अगर आपका पर्सनल कभी ईश्वर ना करे कि सुसाइड जो व्यक्ति करेगा वो सुसाइड से पहले दो या तीन दिन वो बहुत शांत रहा होगा, उसने बात नहीं की होगी, खाना नहीं खाया होगा।
ओके।
ये दो सिम्टम सुसाइडल टेंडेंसी में मैंने नोटिस किए हैं।
आपको लगता है कि सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड की थी?
नहीं, उसके मामले में देखिए मैं विटनेस नहीं हूँ और मेरे पास उसका हिस्ट्री नहीं है, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है वो एक सुसाइड तो नहीं हो सकता, क्योंकि जो शख्स ड्रग्स ले सकता है या जो नशे में है, नशे की हालत में सुसाइड नहीं होता।
हम्म। हम्म। नशा आपको अच्छा फील कराता है, तो जो इंसान अच्छा फील करेगा वो कभी सुसाइड तो कर ही नहीं सकता।
नहीं, अच्छा फील कराता है या बुरा फील कराता है डजेंट मैटर, बट नशे में आपको अपनी बॉडी को उठाने की ताकत नहीं रह जाती।
नहीं, लेकिन कई ऐसे मैंने केसेस देखे भी हैं कि किसी इंसान ने बहुत ज़्यादा शराब पी या नशा किया, उसके बाद ही शॉट हिमसेल्फ या नस काट लिया, कुछ भी कर लिया।
वो शराब में नशे में नहीं होता। जैसे आप ड्रग अब्यूज़ के मामले देखें तो उनके सबके लेवल्स होते हैं कि कोई ड्रग अब्यूज़ को बहुत ईजीली कर लेता है डाइजेस्ट और कोई बहुत जल्दी हैंगओवर हो जाता है।
या। हम्म। हम्म।
तो वो अब्यूज़ का रेटिंग स्केल क्या है, वो किस स्केल पे वो अब्यूजिव है ड्रग को लेके, कोई हैबिचुअल है या फर्स्ट टाइम है या उसको फोर्सफुली दिया गया है, ये मैटर करता है।
ओके। ओके। मतलब एक चीज़ है कि नॉर्मली अगर मैं सोचूं कि यार मैं किसी की हेल्प कर देता हूँ, कोई किसी को सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं, तो प्रैक्टिकली मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं सिर्फ उसको सांत्वना दे सकता हूँ, लेकिन practically it is possible only by a certified और आप नोन काउंसलर जैसे आप हैं, क्योंकि आप जो चीज़ें बता रहे हैं आज तक नहीं पता था कि तीन सेकेंड या फिर दो दिन पहले से ये सब, क्योंकि ये चीज़ें अगर इंसान ऑब्जर्व करेगा, इट्स अबाउट ऑब्जर्वेशन, तो हो सकता है कि कुछ मिसहैप होने से बचाया जा सके।
हम्म। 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 श्योर। हाँ जी। हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, एक एक टर्म है जो लगभग पिछले दस बीस साल से बहुत ज़्यादा चल रही है, जिसका नाम है depression.
जी जी।
तो मेरा एक सवाल ये है कि मैं भी उस स्टेज से गुजरा हूँ ऑब्वियसली, और हर कोई गुजरता है।
जी जी।
जो इंसान अपने मन का काम करना चाह रहा है वो तो हंड्रेड परसेंट गुजरेगा, और जो मन का नहीं कर रहा वो भी गुजरेगा क्योंकि वो मन का नहीं कर रहा।
गुजरेगा। हाँ।
तो depression, सबसे पहली चीज़ तो ये, I am sure audience भी ये जानना चाहती होगी कि depression होता भी है या सिर्फ एक ही मेंटल स्टेट है?
जी। ये बहुत अच्छा सवाल आपने लिया है। Depression होता तो है, और अगर रिसेंट का सर्वे देखें, द पायनियर में भी एक सर्वे आया है डब्ल्यू एच ओ का, उसमें बताया कि इंडिया में हर तीन में से एक पर्सन डिप्रेसिव है।
हर तीन में से एक पर्सन, मतलब हम तीन यहाँ पे हैं तो हम में से तीन एक डिप्रेस्ड हैं।
एक एक डिप्रेसिव है, ये रिपोर्ट है, ये एक रेशियो निकाला गया है।
ओके ओके,
तो इसका मतलब ये हुआ कि depression तो है, लेकिन उसको आज की अगर हम बात करें तो depression को कहीं ना कहीं हम अपने कवर के लिए, अपने शेल्टर के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ये मैं आपको बताऊं,
कैसे?
जैसे अब एक बात मुझे बताइए, जैसे अभी तीन दिन पहले मैं सुन रही थी अपने ऑनरेबल क्रिकेटर मिस्टर कपिल देव को, कहीं वो स्पीच दे रहे हैं, अब वो किसी स्कूल में, और स्कूल के बच्चे कह रहे हैं, ये उनका स्पीच है, ये मैं ऐड ऑन करना चाहूँगी कि आजकल टेंथ इलेवंथ के बच्चे कहते हैं प्रेशर है।
हम्म ओके हम्म
तो उन्होंने ये पूछा कि किस बात का, आप घर में एसी में हैं, एसी बसेस में आप जा रहे हैं, एसी स्कूल में आप बैठ पढ़ रहे हैं, टीचर पिटाई तो छोड़िए आपको स्कॉल नहीं कर सकता, ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं कर सकता, पेरेंट्स के पास टाइम नहीं है क्योंकि वो आपकी इतनी हैवी फीस पे कर रहे हैं कि दोनों अर्निंग है और वो कुछ कह भी नहीं पा रहे, आप कुछ बोलते हैं उससे पहले चीज़ें आपके सामने हैं, तो किस बात का प्रेशर आपको?
हम्म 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 एग्जैक्टली, टेक्निकली डांट भी नहीं सकते, नहीं कर सकते अब। हम्म हम्म
अब मैंने जो रियलाइज़ किया वो प्रेशर किस बात का है। अब एक दसवीं का बच्चा है, अब उसने सोचा अच्छा ये है, इसके फादर के पास फॉर्चूनर है, मेरे के पास अर्टिगा क्यों? अगर इस चीज़ को मैं depression बना लूँ या फिर टीचर ने कुछ कह दिया आपके मार्क्स कम आए, तो वो depression नहीं है।
हम्म
एक चीज़ मैं ऐड ऑन करना चाहूँगी कि there is difference between stress, anxiety, sadness and depression.
Stress, anxiety, sadness and depression.
Sadness and depression.
बाकी की चीज़ें बाद में, हम इन्हीं चारों चीज़ों को एलेबोरेट करते हैं, क्योंकि जो भी इंसान इस वीडियो को देख रहा है इस वक्त, आप जो भी हैं, I am sure इन चारों में से कोई ना कोई एक चीज़ आपके साथ दिन में ज़रूर होती है।
जी बिल्कुल होगी, बिल्कुल
हम खुद काम करते हैं, स्ट्रेस होती है, आज लेट हो गए शूट के लिए ही स्ट्रेस हो गई, आपको आने में टाइम हो गया, स्ट्रेस हो गई, तो डिप्रेस नहीं हुए लेकिन, है ना।
बिल्कुल, हाँ। हाँ। हाँ,
तो इन्हीं चार चीज़ों पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज़, स्ट्रेस क्या है?
ठीक है। स्ट्रेस एक ट्रिगर है, जैसे आप लेट हुए, आपने कहा आप, आप शूट के लिए लेट हुए, तो आपको रास्ते में बहुत गुस्सा आया होगा कि अरे यार मैं लेट हो रहा हूँ, थोड़ा थोड़ा सा, हाँ बहुत नहीं चलिए थोड़ा सा आया होगा, तो वो स्ट्रेस का एक ठीक है।
या थोड़ा सा तो आ रहा था, या हाँ हाँ हाँ
फिर जब आप आ गए, सारी चीज़ें सॉर्ट हो गई, ये ख़त्म हो गया, ये फॉर टाइम बीइंग आएगा, एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, या किसी स्पेसिफिक सिचुएशन में आएगा।
हम्म हम्म या ओके हाँ, जब तक आप पहुंच नहीं रहे या वो चीज़ नहीं हो पा रही।
हाँ हाँ, तो एक थोड़ा बहुत स्ट्रेस होना ज़रूरी भी है।
ओके हम्म
जैसे एग्ज़ाम्स आ रहे हैं किसी बच्चे के, तो उसको स्ट्रेस होना चाहिए कि मेरा पेपर है, अगर वो नहीं होगा, प्रेशर उस पर थोड़ा भी नहीं होगा तो पढ़ेगा ही नहीं, तो स्ट्रेस है।
ओके हम्म दस बजे की फ्लाइट है, साढ़े नौ बज गए तो स्ट्रेस है। हम्म
अब Sadness की बात करें, Sadness आती है हमारी फीलिंग्स को लेके।
स्ट्रेस हो रहा है हमें ड्यू टू फिनोमिनल कंडीशंस जो हमारे सराउंडिंग चल रही हैं।
Okay okay
Sadness due to emotional conditions. For example, आपका कोई चाइल्डहुड फ्रेंड है, आप साथ में रह रहे हैं, साथ में पढ़ रहे हैं और अचानक उसका ट्रांसफ़र हो जाए तो वो Sadness है कि आप क्लास में जाएंगे या जब पार्क में खेलने जाएंगे तो उसका, उसको आप मिस करेंगे, वो आपकी Sadness है।
hmm ओके hmm
वो दो दिन चार दिन रहेगी, फिर आप नॉर्म, लेकिन आपकी लाइफ नॉर्मल चल रही है, आप खा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, खेल रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, ये नॉर्मल चल रहा है।
hmm okay इमोशनली थोड़ा सा ऐसा लगेगा।
इमोशनली कहीं ना कहीं आप उसकी कमी फील कर रहे हैं, तो ये Sadness है।
हम्म
उसके बाद में आपको आता है कि Anxiety.
Anxiety. हम्म
Anxiety होता है जब आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं किसी के बारे में, सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, वो आपके पास कोई बेस नहीं है उसका, लेकिन ओवर थिंकिंग आप इतनी कर रहे हैं कि आप फ्रस्ट्रेटेड हो जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक वरी, चिंता जिसे हम कहते हैं, वही तो हम शुरू से पढ़ते कि चिंता चिता के समान है, है ना?
ओवर थिंकिंग हम्म हम्म ओके चिता मैं मैं यही बोलने वाला था। Exactly exactly exactly
तो वो आपको Anxiety कहीं ना कहीं परेशान कर रही है, आप हर चीज़ में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चिड़चिड़ाहट आपको आ रही है, तो ये Anxiety।
hmm
लेकिन इन सबको, ये सब चीज़ें ट्रीटेबल, क्योंकि ये इनका कोई ऐसा एग्जिस्टेंस नहीं है कि ये आज होती हैं कल होती हैं, For the timing एक घंटे दो घंटे या एक दिन दो दिन बस।
hmm for the time being. Hmm okay hmm
इसके आगे अगर हम एक स्टेप आगे जाते हैं, आपने बात की depression की, depression इन तीनों का मिला जुला एक हम जनरल टर्म्स में पूछें, वैसे तो गूगल भरा पड़ा है इन चीज़ों से, लेकिन अगर जल, जनरल टर्म में मैं बात करूं, depression इनसे एक स्टेप आगे।
या hmm hmm
Depression में कोई भी व्यक्ति को अब, अब आप कहेंगे कि कैसे पता करें, डिफ्रेंसिएशन कैसे करें कि डिप्रेसिव है या Sadness है।
हम्म depressed है ओके
Sadness जैसे मैंने बताया कि वो एक घंटे दो घंटे या दो दिन रहेगी, लेकिन आपकी लाइफ नॉर्मल है, आप टाइम पे उठ रहे हैं, खा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पहन रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं।
ओके हाँ
डिप्रेसिव अगर टू वीक्स, सबसे पहले तो उसके सिम्टम्स मैं आपको बता दूं, लैक ऑफ कंसंट्रेशन सबसे पहले होगा उसका, लैक ऑफ स्लीप,
ओके हम्म नींद नहीं आएगी।
नींद नहीं आएगी, वो कोशिश भी करेगा, वो अगर पिल्स भी लेगा तो भी शायद नहीं आएगी,
हम्म ओके
खाना उसको नहीं खाएगा ही नहीं, भूख नहीं लगेगी और कंसंट्रेशन होगा नहीं, पूरा लाइफ का जो रूटीन है वो बिगड़ जाएगा, सोशल जो अब तक है बंदा या जो बात कर रहा है वो कट जाएगा अपने ग्रुप से या वो बात नहीं करना चाहेगा, सोशल सराउंडिंग उसकी कम हो जाएगी।
हम्म okay
अगर ये चीज़ें मोर देन टू वीक्स भी अगर कंटिन्यू रहती हैं,
देर आर चांसेस के डिप्रेस्ड ओके श्योरिटी है।
चांसेस नहीं, वो डेफिनेटली depression में है, श्योरिटी depression में है।
ओके
अगर विद इन टू वीक्स वो अब खुद को मैनेज कर लेते हैं, या मैं ही हूँ, मुझे कुछ है प्रॉब्लम, या तो कोई भी व्यक्ति अगर इन सब सिम्टम्स के साथ विद इन टू वीक्स अगर वो मैनेज कर लेता है, वेल एंड गुड।
हम्म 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 हम्म
अगर वो मैनेज नहीं कर पा रहा है तो ट्रस्ट मी, ही और she needs a expert, a counsellor.
एक, एक काउंसलर या एक एक्सपर्ट किस तरीके से किसी इंसान को depression से ला सकता है?
जी।
क्योंकि एक मैं चीज़ यहाँ पे ऐड ऑन करूँगा, एक इंसान पानी में डूब रहा है, उसको कोई तभी बचा सकता है जब वो खुद भी थोड़े बहुत हाथ पैर मारे।
जी। जी।
जो हाथ ही छोड़ के बैठा मुझे जीना ही नहीं है, तो ऐसे इंसान को कैसे निकाल के लाना? क्योंकि एक डॉक्टर जो होता है, नॉर्मल में एक, एक सर्जन की बात करें, किसी को गोली लग गई, डॉक्टर का काम है सिर्फ वहां जाके उस गोली को निकाल के लाना।
हम्म। हम्म।
टफ है, टफ है, लेकिन उसको पता है।
ठीक है। हम्म।
लेकिन जो हाँ, क्यों?
पता है कि यहाँ लगी है।
क्योंकि जो पेशेंट है वो कब वापस से बच जाएगा? उम्मीद।
जी।
लेकिन depression तो शायद वो इंसान है जिसने उम्मीद ही खो दी है।
जी।
तो कैसे एक इंसान की उम्मीद वापस लाई जा सकती है? क्योंकि I am sure आप बहुत लोगों को मतलब गाइड करते हैं, उनको काउंसलिंग देते हैं, लेकिन हर इंसान जो इस वक्त आपको शायद देख रहा है या सुन रहा है, शायद पर्सनली आपसे ना मिल पाए इस चीज़ के लिए।
जी।
और डिप्रेस्ड इंसान की सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि वो बोल ही नहीं पाता, मिलना नहीं चाहता।
हाँ जी। वो मिलना नहीं चाहता, वो मिलना ही नहीं चाहता।
तो अगर वो सुन रहा है कोई ऐसा इंसान, क्योंकि अगर इस वीडियो से एक इंसान भी depression से बाहर आ जाएगा तो I think मेरा और आपका दोनों का ऑब्जेक्टिव और मोटिव सफल हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या ऐसी चीज़ है जो एक इंसान की उम्मीद को वापस ला सकती है?
देखिए, मैंने जैसा भी बताया कि depression में कोई भी व्यक्ति बात करना बंद करता है, वो तो अगर हमें किसी भी चीज़ पे थोड़ा सा भी हमें गुस्सा आए तो हम भी बात करना, एक तो एक नॉर्मल थिंग है।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन जो बिल्कुल बात करना ही नहीं चाहता अपने ऊपर, उसको कि उसको कैसे वापस लाया जाए, उसको मेन स्ट्रीम में कैसे लाया जाए, तो ये कुछ देखिए, अब जैसे आपने बोला कि एक सर्जन, एक सर्जन के पास अपनी एक्सपर्टीज़ है, एक स्विमर के पास अपनी एक्सपर्टीज़ है, तो हमारे पास या जो भी काउंसलर होते हैं, जो भी एक्सपर्ट्स होते हैं, जो भी Psychologist होते हैं, उनके पास सबके पास अपनी टेक्निक्स होती हैं, अपने वे ऑफ कम्युनिकेशन, कुछ साइकोथेरेपीज़ होती हैं, बहुत different different kind of apparatus और टूल्स भी होते हैं, और बहुत सारे ऐसे एक्ट्स होते हैं जिसके थ्रू हम उनको कन्विंस करते हैं।
हम्म, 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 okay,
कई बार बिना बात किए भी हम उनकी फीलिंग्स को जान पाते हैं।
okay, observe by observing them.
जी। और By observing, for example कि एक होता है स्टोरी टेलिंग, तो हम सब जानते हैं स्टोरी राइटिंग, स्टोरी टेलिंग तो जनरली सुना होगा, हम लोग भी वही कराते हैं।
Hmm, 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 hmm,
अब एक छोटा बच्चा है पाँच साल का, उससे आप कैसे बात करेंगे?
हम्म,
चलिए वो तो depression भी नहीं है, वो वो नहीं बात कर रहा है, उससे आप कैसे करेंगे?
story, स्टोरी,
हमारे तो क्या होता है, आप पेंटिंग, स्टोरीज, या मान के चलिए कोई बड़ा व्यक्ति है और वो बोल ही नहीं सकता, भाई बात करने का तो आपने बता दिया, तो depression तो उसको भी हो सकता है, हो सकता है ना।
hmm, ओके, हम्म,
तो उससे कैसे, तो counselling is for everybody, for everyone, सबके लिए है।
okay. क्योंकि मुझे क्या लगता है इस चीज़ में, और आपसे मैं पूछ रहा हूँ बेसिकली ये चीज़ कि जो इंसान डिप्रेस्ड होता है शायद वो अपनी फीलिंग्स को दबा लेता है, क्योंकि depression का मतलब है इंसान ये समझता है कि यार मुझे कोई नहीं समझता, ये एक थॉट आ जाता है।
हम्म। हाँ हाँ, ये एक थॉट आ जाता है।
और जबकि सच बात यह कि किसी को कोई समझ ही नहीं सकता। अगर आप खुद को समझ जाएं यही सबसे बड़ी चीज़ है, किसी और को तो कोई समझ ही नहीं सकता, क्योंकि हम अलग अलग पर्सनैलिटी जीते हैं।
हम्म। बिल्कुल। जी।
जब हम क्लाइंट के साथ हैं फॉर एग्जांपल, तो हम प्रोफेशनल हैं, घर पे हैं माँ के सामने बेटे हैं, भाई के सामने भाई हैं, दोस्त के सामने दोस्त हैं, अलग अलग पर्सनैलिटी होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक इंसान अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है किसी भी ज़रिए से, अगर एक इंसान अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर दे, जैसे कि बोलते हैं, मतलब एक एग्जांपल बड़ा बेकार है, अगर किसी के घर में कोई डेथ हो जाए तो कोई इंसान अगर रो नहीं रहा है तो लोग कोशिश करते हैं उसे रुलाएं, क्योंकि तब इमोशंस उसके बाहर आएंगे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या ये सच है कि इमोशन बाहर आने के बाद depression कुछ हद तक कम हो सकता है?
बिल्कुल।
ओके, यानी अगर कोई डिप्रेस्ड है तो किसी भी तरीके से आपको ये कोशिश करनी है कि आप अपने इमोशंस को कैसे भी लाएं, चाहे चीखें, चाहे चिल्लाएं, चाहे डांस कर लें, चाहे वर्कआउट कर लें, कुछ भी तरीके से अपने इमोशंस को बाहर लाएं।
हाँ, बिल्कुल। हम्म। अब ये तो आपने बात बहुत अच्छी की कि कुछ ना कुछ एक्ट कर लें, लेकिन मैं ऑडियंस को एक बात कहना चाहूँगी कि बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनमें से कुछ नहीं करना चाहते,
हम्म। हम्म, क्योंकि ये कहना आसान है, ऑब्वियस सी बात है।
है ना। उनके लिए मेरा एक सजेशन है कि जब भी आपको कोई ऐसा लगे कि जो डांस भी नहीं कर सकता है, वर्कआउट, मतलब वो निकलना ही नहीं चाहता उस शेल से।
हम्म हम्म निकलना ही नहीं चाह रहा है।
Depression का मतलब ये है कि उसने खुद को एक शेल में पैक कर लिया,
एग्जैक्टली। पानी के अंदर आ गया, उसे लग रहा है कि दुनिया पानी है, जब तक बाहर निकलना ही नहीं चाह रहा।
नहीं दुनिया है नहीं, ये ख़त्म है, ये ख़त्म है कि अब कुछ है नहीं, उसको अंधेरा पसंद आ गया, एक वो निगेटिव और एक डार्क जोन उसको पसंद आने लगता है।
ओह या हम्म हम्म
कई बार हम गुस्सा भी होते हैं तो एक लाइट ऑफ कर दो, कोई मेरे रूम में मत आओ, मुझसे बात मत करो। आजकल छोटे बच्चे भी ये कहते हैं, हाँ मेरा बेटा है तीन साल का, वो भी कहता है मैं आपसे गुस्सा हूँ, मुझसे बात नहीं करना।
हम्म मुझे नहीं खाना। हाँ। <laughs>
तो ये आजकल छोटे बच्चों में भी आ गया है, ठीक है। लेकिन जो बड़ा है उस और उसको पता है कि हाँ मैं इस फेज़ में जा रहा हूँ, उसको ये लग रहा है कि यही मेरी दुनिया है, ये शेल्टर यही मेरी दुनिया है।
हम्म
तो यह है कि उसको आप कैसे बात करेंगे, उसको सबसे पहले तो अकेला मत छोड़ें। जहाँ भी आपको लग रहा है कि कोई भी शख्स, क्योंकि आजकल इमोशनल जो बैलेंसिंग है वो इतनी वीक हो गई है।
हम्म हम्म
हम हो सकता है मैथ्स में टॉप कर रहे हैं, साइंस में कर रहे हैं, अपने करियर में टॉप कर रहे हैं, बहुत कुछ अचीव कर रहे हैं, बट कहीं ना कहीं इमोशनल बैलेंसिंग, इमोशनल हमारा जो कह सकते हैं उसका I Q, E Q, emotional quotient इतना कम हो गया है कि हम उसको देख ही नहीं पा रहे कि कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी कुछ चल रहा है, हम सुन, हम खुद की आवाज़ नहीं सुन पा रहे।
हम्म हम्म hmm EQ EQ emotional quotient. Hmm It's like when we were in school, मुझे याद है अ, एक फ़ोन हुआ करता था मेरे पास, येलो कलर की डिस्प्ले थी, कीपैड था, बड़े खुश थे हम, दोस्तों से बात कर लेते थे।
हाँ, वोडाफोन ने शायद निकाला था।
और हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
<laughs>
और आज क्या है कि आईफोन थर्टीन लिया मैंने फॉर एग्जांपल, आईफोन फोर्टीन आ गया, अब मेरे पास फोर्टीन नहीं है, depression हो गया।
हाँ, अब depression हो गया, ये depression हो गया।
तो ये क्या ये सही है कि आज के टाइम में और पहले के टाइम में जो इमोशनल कोशेंट है, जैसा अभी आपने बोला, पहले ठीक था, आज बहुत बिगड़ चुका है और फेक चीज़ों के पीछे बिगड़ चुका है?
हाँ। हाँ, बिल्कुल फेक चीज़ों के पीछे, क्योंकि मैं आपको बताऊं जितना हम एक तो ना depression स्ट्रेस को बड़ा स्टेटस सिंबल मैच कर दिया है, ये मैं आपको बताना चाहूँगी।
हम्म लोग सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं I am depressed.
हाँ, लेकिन डिप्रेसिव आदमी है, और मैं जो सिम्टम बता रही हूँ क्लिनिकली ऑथेंटिक, वो सोशल मीडिया छोड़िए, जो उसके घर में है वो उनसे बात नहीं करेगा।
हम्म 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 उनसे बात नहीं करता, सही बात है।
तो ये जो हमने बना लिया एक अपना आ, कवर बना लिया इसके पीछे छुपने के लिए कि आ, स्कूल में टीचर ने डांटा या रिजल्ट अच्छा नहीं आया, अब हमने कह दिया हम तो depression में जी।
हम्म एक मैं आपको अ, मथुरा का एक केस बताता हूँ। एक बच्चा, मैं ना नाम लूँगा ना कुछ बताऊँगा, बस सिंपली बताऊँगा।
हम्म।
एक बच्चा एक्सट्रीमली रिच जो लोग सोचते हैं ना पैसे से सेटिस्फेक्शन आता है।
नहीं।
और आपने देखा भी होगा जितने अमीर लोग हैं वो डिप्रेस्ड हैं, जो खेती कर रहा है वो चैन से सो रहा है।
वो वही depression है, सुसाइडल केसेस भी वहीं ज़्यादा है।
एग्जैक्टली एक बच्चा खुद की बुलेट उसके पास, घर में उसके चार गाड़ी जिसमें से दो ऑडी एक फॉर्चुनर, चौथी मुझे याद नहीं है, उसको कोई गाड़ी लेनी थी नहीं, अपने पापा से आके उसने बोला, जैसे आज के दिन की बात है, अपने पापा से उसने आके बोला है कि आ, मेरे को गाड़ी चाहिए।
हम्म।
उसके पापा ने उसे डांट दिया बस कि इतनी है, उन्हें चला, कूद गया पानी में, नदी में, मर गया। एक घंटे के अंदर ही सारा काम हो गया, जबकि फिल्थी रिच ही वॉज। इतना पैसा, मतलब आप सोचिए ना कि चार गाड़ियां उसके पास हैं, वो भी कोई नॉर्मल गाड़ी नहीं, फॉर्चूनर एक स्टेटस सिंबल है यूपी बिहार में, और उसके साथ ऑडी उसके घर में, और कूद गया वो, उसको वैल्यू नहीं उस चीज़ की।
हाँ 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 हाँ। तो वैल्यू क्यों नहीं है? क्योंकि उसको वैल्यू बताई नहीं गई।
हम्म।
आप ऐसे सोचें, अगर आप मुझे मेरे सामने खाना रखा है फॉर एग्जांपल, और आप उसमें खाना रखते जाएंगे रखते जाएंगे, अब मैं एक लिमिट तक खा पा रही हूँ ना, उसके बाद तो मैं उसको ठीक है आप रख, आप रखते क्यों जा रहे हैं मेरे सामने, भले मेरी फेवरेट डिश क्यों ना हो, आप मत रखिए मेरे सामने।
हम्म। हम्म। भरे पेट खाने की वैल्यू नहीं होती, चाहे आपकी फेवरेट डिश क्यों ना हो। हम्म। हम्म।
आप मुझे जब तक मुझे भूख ना लगे और मैं चीख के खाना ना मांगूं, आप क्यों दे रहे हैं मुझे?
एग्जैक्टली ये एक चीज़ मैंने खुद पर्सनली नोटिस की है कि जैसे घर में सबके टेंट्रम्स रहते हैं, यार लौकी नहीं खानी, बैंगन नहीं खाना, लेकिन जिस टाइम आपको बहुत भूख लग रही है ना, आप किचन में जाएंगे, जो मिलेगा खा लेंगे।
हाँ, उस टाइम आप नहीं, उस टाइम आप किचन में जाके ना रोटी के साथ सब्जी भी नहीं है तो वो खा लेंगे आप।
एग्जैक्टली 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 हम्म।
फिर जब दो खा लेंगे ना, फिर थोड़ा सेटिस्फेक्शन लगा, अब अच्छा, अब और देखा जाए अब और क्या है, फिर एक और खा लेंगे आप, फिर उसके साथ कुछ और ऐड करेंगे, फिर जब आपका पेट भर जाएगा फिर आप बोलेंगे आज खाने में मज़ा नहीं आया।
हम्म। हम्म। और जैसे पिज्ज़ा के केस में होता है ना, पहली स्लाइस बहुत टेस्टी लगती है, उसके बाद पेट भरता है, सिर्फ पेट भरता है।
फिर वो पेट भरता है, और पेट नहीं, फिर घर आके आप रोटी भी खाते हैं, यकीन मानिए, आप पिज़्ज़ा खा के घर में।
हम्म। हम्म, हंड्रेड परसेंट। हाँ।
तो आजकल जो डिप्रेसिव केसेस हैं, मैं पेरेंट्स को भी ये बोलूँगी कि प्लीज़ अपने बच्चों को एक तो इतना कोजी मत बनाइए।
हम्म। हम्म।
मैं अब आपको एक केस बताती हूँ कि इंडिया का केस, आईआईटी आईआईएम टॉपर बंदा, यूएस प्लेस्ड, वहीं शादी की, दोनों की सैलरी बहुत अच्छी और दो बच्चे, बहुत अच्छा फैमिली।
हम्म।
रिसेशन का दौर आया था,
हम्म।
दोनों बच्चों के साथ हस्बैंड वाइफ ने सुसाइड किया फ्लोर से कूद के, ट्वेंटी सेवन्थ फ्लोर से। क्यों? क्योंकि वो इतनी क्रीमी लाइफ उसने जिया कि वो फेस ही नहीं कर पाया।
हम्म। ठीक नहीं हुआ, मतलब फर्स्ट वर्ल्ड प्रॉब्लम जिसे कहते हैं। हम्म।
हाँ, अब आप सोचें कि जो बंदा आईआईटीएन है, क्या वो खुद को सर्वाइव करने के लिए नहीं कमा सकता?
हम्म।
बहुत अच्छे से कमा सकता है।
बहुत अच्छे से कर सकता है।
लेकिन जब तक हम, जैसे आपने स्विमिंग की बात की कि अगर हम बच्चे को छोड़ देंगे, छोड़ेंगे ही नहीं, उसको हाथ पैर मारना सीख, अपने से सीखने ही नहीं देंगे, कैसे वो सीखेगा?
हम्म। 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 वैल्यू।
वैल्यू नहीं है।
वैल्यू।
तो जैसे वैल्यू कम होते जा रही है, इमोशनल वीकनेस उतनी होती जा रही है, इमोशनल डिसबैलेंस उतना होते जा रहा है, और हम जो वक्त से पहले बच्चों को चीज़ें थमा रहे हैं या उनको ये एहसास नहीं करा रहे कि हमारे पास भी प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म।
मेरी एक कंप्लेंट ही शायद मैं कहूँगी उस चीज़ को, आजकल पेरेंट्स क्या करते हैं कि नहीं नहीं हम हम फाइनेंशियली अगर ठीक नहीं है बच्चों को नहीं पता चलने देना है।
हम्म।
क्यों?
हम्म। रियलिटी चेक होना बहुत ज़रूरी है।
क्यों? आप क्या कर रहे हैं, आप हैवी फीस तो दे ही रहे हैं, आप सब कुछ अच्छा कर रहे हैं, फिर आपको क्योंकि सोसाइटी में स्टेटस मेंटेन करना है, that is total fake,
हम्म। Exactly fake, कुछ एग्जिस्ट ही नहीं करता।
total fake. अब मैं आपको बताऊं कि ठीक है मैं अभी आई हूँ, जैसे आपने कहा आप भी ट्रैफिक में फंसे थे, आज गाड़ी नहीं थी घर में, ओला आई नहीं, मैं ऑटो से आई हूँ, क्या प्रॉब्लम है?
हम्म। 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 सही बात है।
और वहीं मेरी फैमिली में कुछ ऐसे भी हैं कि अगर गाड़ी नहीं होती तो वो शायद आते ही नहीं,
हम्म। हम्म। जाएंगे ही नहीं, रीशेड्यूल कर लेंगे उसको।
री रीशेड्यूल कर लेंगे, भले छोड़ ही देंगे।
हम्म। हम्म।
मेरा हमारा टारगेट होना चाहिए मछली की आंख पे,
एग्जैक्टली।
बाय हुक और बाय क्रुक मुझे वहाँ पहुँचना है, मतलब पहुँचना है।
पहुंचना है, सही बात है।
मुझे टाइम की वैल्यू और जो काम मैंने करना है उसकी वैल्यू है। तो हम बच्चों को प्रॉब्लम फोकस्ड, मतलब प्रॉब्लम फोकस नहीं बना रहे हैं, इमोशन फोकस्ड हमारे बच्चे होते जा रहे हैं।
हम्म। एक चीज़ आप अ, से मैं पूछना चाहूँगा, बहुत विमेन ऐसी होती हैं, मुझे ऐसा लगता है, पहले तो इसका सिर्फ हाँ ना आप मेरे को जवाब दीजिएगा कि depression मेल्स में ज़्यादा होता है कि फीमेल्स में?
जी। जी। फीमेल्स में।
फीमेल्स में होता है। मेरा सवाल यही है कि क्योंकि स्पेसिफिकली इंडिया की अगर मैं बात करूं तो जहाँ तक मैं समझता हूँ शायद sixty to eighty percent women house wives हैं, if I am not wrong, ज़्यादा भी हो सकती हैं लेकिन फिक्स मेरे पास रेशो नहीं है।
जी। हाँ जी। हम्म, कह सकते हैं। हम्म, हाँ, इतना तो है।
तो आप एक मदर भी हैं, उसके साथ आप अपना काम भी कर रही हैं, तो सवाल मेरा म्यूचुअल है, आपसे भी है कि एक माँ होने के साथ साथ, क्योंकि अ, दुनिया में अगर शायद भगवान का दर्जा किसी को देना चाहिए तो महिलाओं को देना चाहिए, मैं सिर्फ माँ को नहीं बोल रहा हूँ, महिलाओं को देना चाहिए।
जी। जी। जी।
क्यों? क्योंकि वो एक जीवन को उत्पन्न कर सकती हैं, इतनी क्षमता भगवान ने उनमें दी है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो सीरियसली आपको भी और to every woman who is listening, big salute and respect for you people. तो मेरा सवाल ये है कि एक माँ होने के साथ साथ आप बाहर भी मैनेज करती हैं, घर पे भी मैनेज करती हैं, और उसके बाद खुश तो हैं, साथ में जो ज़िंदगी से हारे हुए हैं उनको निकालने के लिए जद्दोजहद और कवायद कर रही हैं। आप ये कैसे कर पा रही हैं, और कोई और भी अगर करना चाह रहा है तो ये कैसे कर सकता है?
ये मुश्किल तो नहीं है, लेकिन शर्त एक ही है इसकी, सबसे पहले खुद से प्यार करो, खुद को अटेंशन दो। मैं अब अपने महिलाओं को लेके बात की तो मैं अपनी सारी दोस्तों से, बच्चियों से और जो बड़ी हैं सबसे, वुमेन से एक ही बात बोलूँगी कि जब आप सबसे पहले सुबह उठती हैं ना तो शीशे में खुद को देखिए और तीन बार बस खुद से कहिए यार तुमसे सुंदर, तुमसे बेहतर कोई नहीं हो सकता। ट्रस्ट मी, ये एक ऐसा सेंटेंस है जो आपका दिन बना देगा। एक तो ना महिलाओं की सबसे प्रॉब्लम कहूँ या प्रॉब्लम तो नहीं कह सकती, आपको पता है उनको पैम्परिंग थोड़ा पसंद होती है, लेकिन वो पैम्परिंग प्लीज़ खुद करिए खुद के लिए।
हम्म। डिपेंड नहीं रहना है किसी हम्म।
मैं जो आपके सामने बैठी हूँ, मैं दस साल पहले ऐसी नहीं थी।
ओके।
मैं आपको बताऊँ, मैं एक उस फैमिली से आती हूँ जहाँ शायद twelve I am the highest qualified in my parental family, maternal family, even in laws family.
Okay. Okay.
और उसके लिए क्या कुछ करना पड़ा ये मैं जानती हूँ। और ठीक है, हाँ, फादर इमोशनली बहुत सपोर्ट में रहते थे जब भी होता था, लेकिन हाँ ऐसे होता था कि एक साल गैप हो गया, एक साल मेरी एजुकेशन चल रही है, क्योंकि financially I was not so
Sound. hmm.
sound कि हाँ तो ठीक है आप करिए, आपको करना है, लेकिन एक प्रेशर था, अरे लड़की है क्यों पढ़ाना है इसको। और वो प्रेशर कोई नेबर नहीं करते हैं, वो आपके चाचे मामे ताए ये सब लोग होते हैं, ठीक है।
हम्म, वो तो खैर है, वो तो खैर है।
तो क्यों पढ़ाना है, ये तो बड़ी बोल्ड है, क्यों करना है। तो ये और ये प्रेशर हर लड़की ने कभी ना कभी झेला होता है।
हम्म।
तो प्लीज़ उनको ध्यान मत दीजिए, आपका जो टारगेट है, आपने जो सेट किया है उसको फोकस्ड करिए। क्योंकि जब मुझे लगता था ना कि नहीं यार मेरे को हाईली हाई क्वालिफिकेशन मिल ही नहीं सकती क्योंकि फैमिली में है ही नहीं, टेंथ के बाद ट्वेल्थ के बाद तो शादियाँ कर देते हैं।
हम्म।
मेरी दीदी की खुद की शादी सेवनटीन ईयर्स में हो गई। अब उनकी शादी के बाद तो मेरा रोना शुरू हो गया क्योंकि एट्थ पास आउट थी और नाइन्थ में एडमिशन लिया था कि यार मेरी भी कर देंगे। और सच में हुआ भी यही कि शुरुआत हो गई, लड़के खुद जो ही करो। बट एक होता ना कि फिर मेरे को लगता था नहीं यार जो किताबों में लिखा है ना कि आ, हो जाता है बस डिटरमाइंड रही, मैं कहा नहीं होता, सब झूठ है, वो एक फीलिंग आती है depression depression वाली।
हम्म। हम्म।
बट मैं आपको बताऊं कि मेरे दादाजी जो बी एच यू के गोल्ड मेडलिस्ट रहे, तो उन्होंने मुझे कहा कि नहीं तुम जितना पढ़ना चाहोगे उतना पढ़ोगी, अभी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत फाइट करनी पड़ी, बहुत मनाना पड़ा, सब कुछ करना पड़ा। But before marriage I done my M A, B Ed, M Phil, Rehabilitation Council of India से सर्टिफाइड काउंसलर।
ओके।
और uh, सबसे बेहतर बात जो रही एज अ वुमन, अगर मैं कहूँ सही शब्दों में तो एज अ गर्ल मैंने ज़रूर फाइट किया अपनी करियर को लेकर, लेकिन एज अ वुमन नहीं करना पड़ा because my husband is so progressive.
अच्छा। Okay.
तो पहला शर्त यही था कि नहीं यार डॉक्टर तो करना ही है। तो शादी जनवरी में हुआ और मई में I left कि मुझे डॉक्टरेट के लिए जाना है।
ओके। अच्छा।
और हमने तीन साल, और इस बीच I lost my mother, I became a mother, I lost my grandmother. But उन सबसे निकल के तो सब मेरा इन सब बातों को बताने का एक मैसेज इसके अंदर है कि just faith in yourself, trust yourself, और आप आगे बढ़ते जाइए, slow but steady, everything is possible, trust me.
Everything is possible.
और आज मैं आपको बताऊं कि एक काउंसलर होने के साथ साथ, एक मदर होने के साथ साथ मैं मॉडल भी हूँ।
ओके.
अभी मिसेज इंडिया में पार्टिसिपेट भी किया, तो I won a subtitle.
That that's great.
बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत अच्छे से मैनेज हो जाती हैं। बस खुद को पैम्पर करिए, please don't wait to make it happen, just do it happen, just do it.
Just do it. तो गाइज मैं बहुत कुछ सीखा हूँ, आई एम श्योर आप भी सीखे होंगे। तो काफ़ी ज़्यादा इस podcast को हमने आगे बढ़ा लिया और चीज़ें इतनी ज़्यादा अच्छी थी। सो एक लास्ट सवाल के साथ इस podcast को रैप करते हैं।
जी बिल्कुल।
माय क्वेश्चन इज कि आप audience, this is not a question, this is a request, आप ऑडियंस को अगर कोई मैसेज देना चाहें।
So for my lovely audience I would like to request, ये आज के टाइम में रिक्वेस्ट ही कर सकती हूँ कि प्लीज़ कभी भी सैड फील ना करें और आपको लग रहा है कि Sadness से आप नहीं बाहर आ पा रहे हैं, आप किसी से भी बात करें। सबसे पहले तो आप सबकी लाइफ में एक ऐसा पर्सन ज़रूर रखें जिसके साथ आप मिरर की तरह क्लियर हों, और वो पर्सन आपका दोस्त मत बनाएँ क्योंकि वो आपको एडवाइस नहीं कर पाएगा। वो या तो आपका कोई टीचर हो सकता है, मीन्स कम से कम आपसे टेन टू फिफ्टीन ईयर्स तो सीनियर हो, क्योंकि एक इतना बड़ा शख्स ही आपको सही गाइड कर पाएगा। वो आपका टीचर, आपके पेरेंट, आपके मेंटोर, कोई भी हो सकता है, लेकिन आप जो अंदर आपके चल रहा है, और अगर आपको लग रहा है कि कोई भी नहीं आपकी सुनने वाला, या आप कुछ ऐसी चीज़ें जो आप किसी को नहीं बता सकते, write on an a paper, take a paper pen, write on paper and flush it. Trust me, रो लें, कुछ भी कर लें, गुस्सा कर लें, but please life is very precious, इसको संभाल के रखें और बहुत खूबसूरत लाइफ है, इसको ज़रूर इंजॉय करें। और depression से बाहर आने का सबसे अच्छा तरीका, स्ट्रेस से बाहर आने का सबसे अच्छा तरीका, आपको जो दिल में आ रहा है वो करें। आपकी हॉबी को प्रोफेशन बनाएं, प्रोफेशन को हॉबी बनाएं, कम पढ़ें लेकिन उसको आगे बढ़ें ज़्यादा। आपका ग्रेड कम आ जाता है, नो वरी, नेक्स्ट टाइम फिर एग्ज़ाम दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट लाइफ से प्यार करिए, खुद से प्यार करिए। और I am there with you, a call away, very soon I will broadcast my number, so please call me any time, I am there with you. किसी भी काउंसलर से बात करें, कुछ भी हो, but love yourself.
So guys, ma'am के डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और सीरियसली मैम, मुझे भी बहुत कुछ सीखने को मिला आपसे, and I am sure के लोगों को भी बहुत ज़्यादा कुछ सीखने को मिला होगा।
Thank you so much.
सो गाइज, ये रही हमारे साथ Dr Sarika, जिन्होंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताई जो हर इंसान के साथ होती हैं, जिसके बारे में लोग बात करने से कतराते हैं।
जी।
अगर आप चाहते हैं कुछ आपके ऐसे सवाल हैं जो मैं मैम से पूछूं, आप कमेंट सेक्शन में वो ड्रॉप कर दीजिएगा। फिर से मैम को इस podcast में बुला लेंगे आपके सवालों के जवाब के लिए।
जी।
और this is it for today. फिर मिलते हैं जल्दी एक और एपिसोड में किसी और शख्सियत के साथ। Thank you so much.